Welcome students to our YouTube channel Kavita study Adda. Students, आज इस वीडियो में देखेंगे हम हिंदी कक्षा आठवीं की हिंदी भाषा भारती का पाठ दो, आत्मविश्वास। भाषा भारती हिंदी मीडियम की पुस्तक है। बोध प्रश्न, निम्नलिखित शब्दों के अर्थ सब शब्दकोश से खोज कर लिखिए। दुर्भाग्य, बुरा भाग्य, आत्महीनता, मन की हीन भावना, एकाग्रता, तल्लीनता, क्षमता, योग्यता, सामर्थ्य, विश्वविख्यात, संसार में प्रसिद्ध। तल्लीनता, किसी काम में दत्त चित्त हो जाना, अभंग, अटूट अखंड, सुगमता, आसानी, दुविधा, असमंजस, यथापूर्व, पहले की तरह, अविचल, स्थिर, दृढ़, सूक्ति, अच्छा कथन, सुभाषित, अखंड, जिसके टुकड़े ना हो सकें, अटूट, समग्र रूप से, मरसिया, शोक गीत। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर संक्षेप में लिखिए। क, बाली को कौन सा वरदान प्राप्त था या बाली को क्या वरदान प्राप्त था? उत्तर, बाली को ऐसा वरदान प्राप्त था कि जो भी उसके सामने आता उसकी आधी ताकत उसमें आ जाती थी। इस कारण बाली अपने सामने आए हुए व्यक्ति को आसानी से पछाड़ देता था। ख, राम बाली के सामने आकर क्यों नहीं लड़े? उत्तर, बाली को अपने शत्रु अर्थात विरोधी के आधे बल को खींच लेने का वरदान प्राप्त था, अतः राम उसके सामने आकर नहीं लड़े। यह वरदान बाली को भगवान शंकर ने दिया था। राम भगवान शंकर के वरदान का सम्मान करते थे। ग, कृष्ण ने महाभारत में सर्वोत्तम काम क्या किया? उत्तर, महाभारत में कृष्ण ने न्याय के साथ पांडव पक्ष का सहयोग करते हुए निर्वासित पांडवों को उनका अधिकार प्राप्त करवाया, उनमें आत्मविश्वास उत्पन्न किया। प्रश्न तीन, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर विस्तार से लिखिए। क, सामने वाले की आधी ताकत अपने में खींच लेने की शक्ति हमें, हम सब में है, कैसे? उत्तर, सामने वाले की आधी ताकत खींच, अपने में खींचने की शक्ति हम सब में है। यह शक्ति आत्मविश्वास की है। यह शक्ति हम सबको प्राप्त है, परंतु हम सबको अपने इस आत्मशक्ति की पहचान नहीं है और ना ही उसका उपयोग ही किया है। इस आत्मशक्ति का विकास विश्वास से होता है। हमें अपने लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए अपनी सामर्थ्य में विश्वास उत्पन्न करना होगा।
हम अपने विरोधियों से सदा पिटते रहे हैं, क्योंकि उनके द्वारा पीटे जाने को हमने अपने लिए अनिवार्य मान लिया। यह सब इसलिए हुआ कि हमारे अंदर कायरता और आत्महीनता ने स्थान बना लिया, जिससे हम डरपोक हो गए। अच्छे संस्कार हमसे दूर हो गए। बुरे संस्कार या कुसंस्कारों का प्रभाव ऐसा पड़ा कि हम अपने बल की सही नाप तोल नहीं कर सके। परिणाम यह हुआ कि विरोधियों को हमने अपनी अपेक्षा ताकतवर मान लिया। परंतु आत्महीनता और कुसंस्कारों से छुटकारा प्राप्त करें और आत्मविश्वास से भरे आत्मबल के द्वारा हम अपने विरोधी की आधी शक्ति अपने में खींच सकते हैं। ख, लेखक ने हेलन केलर का उदाहरण देकर हमें क्या समझाना चाहा है? उत्तर, हेलन केलर एक प्रसिद्ध और उच्च कोटि की विचारक थीं। उन्होंने अपनी एक सूक्ति में कहा कि हमें जब सफलता प्राप्त होती है तो हमें उससे हमें सुख मिलता है, परंतु लक्ष्य प्राप्ति में विफल होना निश्चय ही सुख के द्वार के बंद होने के समान है। हम उस सफलता के न मिलने पर निराश और हतोत्साहित हो उठते हैं, परंतु उस निराशा की दशा में हम उत्साहित, उत्साह से रहित हो जाते हैं। आत्मशक्ति और लक्ष्य प्राप्ति के सामर्थ्य से अपने विश्वास को खो बैठते हैं, जबकि होना यह चाहिए कि उद्देश्य प्राप्ति हेतु अपने अंदर की शक्ति को विकसित करना चाहिए और उसके प्रति मजबूत श्रद्धा और विश्वास रखना चाहिए। एक बार विफल होने पर हतोत्साहित नहीं होना चाहिए। सफलता पाने तक अपने प्रयास या कोशिश चालू रखने चाहिए। ग, आत्मविश्वास के बूते पर जीवन में सब कुछ करना संभव है। किसी एक महापुरुष का उदाहरण देते हुए उक्त कथन को स्पष्ट कीजिए। उत्तर, आत्मविश्वास की ताकत कठिनाई पर विजय प्राप्त करने की सामर्थ्य देती है। आत्मबल के विकास से हम सफलता के मार्ग पर आगे ही आगे बढ़ते जाते हैं। अपने आत्मबल के द्वारा मनुष्य अवश्य ही भाग्यवान बन जाता है। अतः भाग्यवान वही है जो उचित दिशा में अपने कर्तव्य का पालन करता है और अपने लक्ष्य की साधना में अपनी सामर्थ्य और क्षमता में पूर्ण विश्वास रखता है। मन में सदा अच्छे शुभ विचारों को स्थान दीजिए, हमें सफलता और सौभाग्य दोनों ही प्राप्त होंगे।
निराशा और उत्साहहीनता मनुष्य को आत्मबल से हीन बनाती है। जीवन सुख दुख के उतार चढ़ाव से युक्त है। हम सदा उतार अर्थात दुख की बातें ही नहीं सोचते रहें। इन दुखों का क्या कारण है? जीवन में उतार क्यों आया या दुख क्यों आया, इस पर इस पर विचार करना होगा। और चढ़ाव अर्थात उन्नति के उपाय करते हुए ऊँचे भावों से युक्त मन को मजबूती देते रहना चाहिए। अंत में सुख का द्वार अवश्य खुलेगा, जो जीवन की सफलता में छिपा हुआ है। विजयमाला उन्हें अर्पित की जाती है जो चुनौतियों का मुकाबला करते हैं और सफल होते हैं। उदाहरण, हमारे समक्ष नेताजी सुभाष चंद्र बोस का उदाहरण है, उन, जिन्होंने अपने जीवन में सिर्फ़ चुनौतियों को ही चुना, सफलताओं के शिखर पर पहुँचते रहे, उनमें अटूट आत्मविश्वास था। इसके बल पर उन्होंने अपने विरोधियों की प्रत्येक कुचाल और कुचक्र को नष्ट किया। जीवन संघर्ष में सफलता के लिए अपनी क्षमता और सामर्थ्य में अखंड विश्वास होना चाहिए। इसके कारण जीवन में सब कुछ किया जाना संभव होता है। प्रश्न चार, नीचे लिखे गद्यांशों की प्रसंग देते हुए व्याख्या कीजिए। क, लोग हमेशा उतार की ही बातें सोचते हैं। वे उन लोगों की तरह हैं जो कूड़ा घरों के पास कुर्सी बिछाकर बैठ जाते हैं और शहर की गंदगी को गाली देते हैं। उत्तर, प्रसंग उक्त पंक्तियों में लेखक निराशावादी लोगों के बारे में कह रहे हैं। जिन लोगों में किसी उद्देश्य को प्राप्त करने का उत्साह नहीं होता और सदा निराशापूर्ण भावनाओं में ही डूबे रहते हैं, वे जीवन में उतार अर्थात अवनति से प्राप्त दुख की ही बातें करते रहते हैं। वे कभी भी उन्नति, चढ़ाव के सुख की बात सोचते ही नहीं हैं। अपने अंदर अपने अंदर की शक्ति और जीवन के लक्ष्य के प्रति श्रद्धा समाप्त कर बैठते हैं। कूड़ा घर के अंदर पड़े कूड़े के समान निम्न कोटि की विचारधारा से युक्त होते हैं। वे अपनी दूषित विचारधारा को संस्कारित नहीं कर सकते। कूड़े घर की गंदगी उस समय ही हटेगी जब गंदगी को एकत्र करने वाले उसे वहाँ से हटाएँगे। आलसी और कुसंस्कारित व्यक्तियों की निठल्ली बातें अर्थात गालियाँ उनके कभी, उनके लिए कभी भी लाभकारी नहीं हो सकेंगी। नेक्स्ट, जब कोई विरोधी हमारे सामने आता है तो हम अपनी आत्महीनता से, कायरता से, कुसंस्कार से, आत्मविश्वास की कमी से विरोधी का और अपना बल तोलने तोले बिना ही उसे अपने से शक्तिशाली मान लेते हैं। उत्तर, प्रसंग, उक्त पंक्तियों में लेखक आत्महीनता और आत्मविश्वास में कमी के बारे में बता रहे हैं।
लेखक का मत सत्य लगता है कि जब कोई विरोधी व्यक्ति अपने सामने आता है तो हमारे मन में एक हीन भावना उत्पन्न हो जाती है। इस हीनता की भावना का कारण होता है हमारे अंदर भरोसे की कमी या आत्मविश्वास की कमी, जिससे हम कायर बनने लगते हैं। यह सब बुरे संस्कारों के कारण होता है। अपनी क्षमताओं पर विश्वास न होने से हम अपने विरोधी को अपने से अधिक शक्तिशाली मान लेते हैं। हम अपने बल की नापतोल भी नहीं करते हैं। तात्पर्य यह है कि हम स्वयं अपने आप पर विश्वास को खो बैठते हैं। नेक्स्ट, निम्नलिखित वाक्यों का भाव स्पष्ट कीजिए। का सफलता की, विजय की, उन्नति की कुंजी अविचल श्रद्धा ही है। भाव, हमारे अंदर उद्देश्य अर्थात लक्ष्य के प्रति अटूट विश्वास है तो निश्चय ही हम अपने उद्देश्य में सफल होते हैं, किसी भी चुनौती पर विजय प्राप्त करते हैं तथा लगातार उन्नति प्राप्त करते जाते हैं। अतः अटूट श्रद्धा या विश्वास ही उपाय है सफलता का, संघर्ष में विजय का और जीवन में उन्नति प्राप्त करने का। हम अपनी सोच के कारण ही सफल या असफल होते हैं। भाव, हम अपनी सोच के कारण ही सफलता के सुख का और असफलता के दुख का भोग करते हैं। सफलता की सोच आशावादी और असफलता की सोच निराशावादी होती है। अपने उद्देश्य के प्रति अटूट श्रद्धा और विश्वास हमें सफल बनाता है, जबकि इसके विपरीत हम हतोत्साहित होकर असफल ही होते हैं। यह सब हमारी सोच पर ही आश्रित है कि हम अपनी सोच को ऐसा बनाएँ कि हम सफलता की ओर अग्रसर हों। नेक्स्ट, हमें आत्मविश्वास हो तो इससे हम विरोधी को आत्महीन कर सकते हैं। भाव, आत्मविश्वास होने से मनुष्य उत्साहपूर्वक अपने लक्ष्य में सफल होता है, जिसके द्वारा वह अपने शत्रुओं या दुश्मनों को आत्मबल से रहित बना देता है। साधनहीन पांडवों ने अपने आत्मबल से कौरवों को निराश और बलहीन कर दिया। भाषा अध्ययन। निम्नलिखित शब्दों का शुद्ध उच्चारण कीजिए। दुर्भाग्य, शक्तिशाली, आत्महीन, सर्वोत्तम, निश्चित, हतोत्साहियों। छात्र उपयुक्त शब्दों का ठीक ठीक पढ़कर उच्चारण करने का अभ्यास करें। नेक्स्ट क्वेश्चन, जीवन में उतार भी हैं और चढ़ाव भी। इस वाक्य में उतार और चढ़ाव परस्पर विलोम शब्द के रूप में प्रयुक्त हुए हैं। इसी प्रकार एक ही वाक्य में निम्नलिखित शब्दों का प्रयोग कीजिए। भला बुरा, दाता याचक, सपूत कपूत, निश्चित अनिश्चित, भाग्यवान भाग्यहीन, पाप पुण्य, सुख दुख।
उत्तर, व्यक्ति को अपना भला बुरा समझकर किसी काम को करना चाहिए। ईश्वर और भक्त की स्थिति याचक और दाता के समान होती है। सपूत और कपूत के लिए धन संचय करना व्यर्थ है। निश्चित और अनिश्चित की दशा मनुष्य में दुविधा उत्पन्न करती है। मनुष्य अपनी सोच से स्वयं को भाग्यवान और भाग्यहीन समझ बैठता है। पाप पुण्य की परिभाषा पर स्थिति परिस्थितिगत होती है। सुख दुख मन के विकल्प होते हैं। नेक्स्ट, निम्नलिखित शब्दों के स्थान पर हिंदी मानक शब्द लिखिए। ताकत, विजिटिंग कार्ड, इशारा, मरसिया। उत्तर, ताकत, इसका हिंदी मानक रूप है बल। विजिटिंग कार्ड, इसका हिंदी मानक रूप है पहचान पत्र, वह कार्ड या पत्र जिसमें स्वयं का परिचय रहता है। इशारा, संकेत, मरसिया, शोक गीत। प्रश्न चार, निम्नलिखित शब्दों में प्रयुक्त प्रत्यय और उपसर्ग पहचान कर अलग अलग कीजिए। तल्लीन, दुर्भाग्य, शक्तिशाली, कायरता, एकाग्रता, खंडित, अभागा। शब्द तल्लीन, इसमें लीन प्रत्यय है। दुर्भाग्य, इसमें दुर उपसर्ग है। शक्तिशाली, इसमें शाली प्रत्यय है। कायरता, इसमें ता प्रत्यय है। एकाग्रता, इसमें भी ता प्रत्यय है। खंडित, इसमें इत प्रत्यय है। प्रश्न पाँच, निम्नलिखित सामासिक पदों का समास विग्रह करते हुए उनमें निहित समास की पहचान कर लिखिए। आत्मविश्वास, कूड़ा घर, खंदक खाइयों, शक्तिहीन, यथापूर्व, विश्वविख्यात। सामासिक पद आत्मविश्वास, समास विग्रह आत्मा का विश्वास, समास का नाम तत्पुरुष समास। सामासिक पद कूड़ा कूड़ा घर, समास विग्रह कूड़े का घर, समास तत्पुरुष। खंदक खाइयों, समास विग्रह खंदक और खाइयों, द्वंद्व समास। शक्तिहीन, शक्ति से हीन, तत्पुरुष समास। यथापूर्व, पूर्व की तरह, अव्ययीभाव समास। विश्वविख्यात, विश्व में विख्यात, तत्पुरुष समास। स्टूडेंट्स, आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। यदि आपको ये वीडियो पसंद आया है तो आप इसको लाइक कर सकते हैं, अपने फ्रेंड्स में शेयर कर सकते हैं और इसी तरह के वीडियो पाने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।